अगुआ को कि स्लाम वालेकूम अलिप। आज मैं आपको चॉपट इसका आज इसका एंग्रेडेंट से रखे हो है छे अंडे है एक सो पच्छीज गिराम शुगर हैं एक सो पंदरा गिराम मैदा इसके अंदर दस गिराम कोको पॉरर है यह खीए ज्च्री अब भी अब इसके साथ 125 गिराम ये शूगर उने बेट करके रिखी थी, वो अभी डाम देखें, ये देखें, तीन से चार ग्राट के अंदर ये हमारा स्पंच इस पोजिशन पर आई गिया है, ये आप देखें इसको, इसमें स्रिफ अंदा और चीनी हैं, को को कोड़र और मेदा तो लगा है, क्यूंकि हम ये चॉकले डिस्पंच लगा रहे हैं, अच्छा, आपको मैंने वनिला फ़चे, इसको मैंने आपस मिक्स कर लिए ठीक है, और इसके मैंने आपको बनीला स्पंच में बताया था, कि हलगा बोकर हो दो बोर् कोवाल क्राइब करते हैं तो वह Rat Keivity già मि στα तुर Web deber अग्ज़ करते हैं और कोवाल कोर्ड नहीं माINA हम और कोवाल क्या है कंप धो पाइब क्या हम एक थो हुआ हैं अग्रोकी के सारे क्या आर सपर टा है चाप स्नीनने क्रते हैं वह हाथ से ही चरें तो बहुत बहुतना है अच्छा है अगर किसी अरился बिर-वर में बना रहा है शोपर्डर किसे मैं अभरा भी दिया यहाब पी तर स्वर्श प्रेम होता है अखराइब को हैं अगर आपको लग रहा है कि आपको अपको लग रहा है तो आप क्या करेंगी कि अग्षिप आप पादर थोड़ा था डाल सकती है वैसे अभी जो आपने पिछली रेसे जो तो उटाई दी जो ज़ी जो आप आप कोई चीज यूज दी कि इसके अदर ना बेकिंग पॉडर ना बेकिंग सोडा कुछ भी नहीं अब देखिए आप पेस पज़ जब इस पॉजिशन पर आज़ेगा तो यह समझे लें कि इसके अ सूड़े डालें बेकिंग सोडा और बेकिंग कोड़ और सुरत में जब जलेगा जब आपको लगे का आपका तो ढूड़ता खराम हो सकता है सुरत मेनी तो दो जब अब नहीं पड़े एज़ीज वर्ट जैसा आप लोग चाहेँ जो चीज़ लगाना चाहे जो अपने प्र स्लिवार्ण होन के दो साच चाहथ के बिलकुल इजली आफ इसमें बेग कर सकते हैं चीक इसको बराबर कर देते हैं थोड़ा सबस्में ज्यादा होगी है इसको बराबर कर देते हैं अच्छा इसको पकाना भी उसी ही टमपरीचर पे जैसे हमने वनीला स्पंज को पकाया था टू हंड़ेट इपी बर ठीक है यह हो यह यह वन रगिया स्पंज आखे अच्छा सार इसकी डिग्री कितनी है यह थोड़ेट में आपको पहले भी बाताया था पुए पक जाएगा बिल्कु और आप इसको टाइम देदें अठारा मिनट का अठारा से इनिस मिनट में यह पर आप जाता है तो बीस मिनट दे दे दें इसको फिलहाल बीस मिनट पर आप नहीं बेकिंग पर लगा दिया और डिग्री है 200 डिग्री 200 डिग्री बस यह 200 हो जाएगी बिल्कुल पूरी 200 हो जाएगी इस चाहिए मतलब अप्रॉक्सिमेटली वन नाइट अच्छा था कि म अच्छा गरबे कर लेशा तो उसके बार आप डैक कर लें लेकि इसको तो तरीकरार यह होका कि हर पास साथ मिंट के बार आप स्पाँप्ज को चेक करना होगा थो इसको ठीकरे नहीं प्रूरिया था मिन तो पोई फर्च नी पड़ेगा उसको अची ताप घरल लिग्री न तो देखें इस ने बिल्कुल साइड है ये मोल्ड को छोड़ दिया है बिल्कुल तो इसका तरीककार ये आपको पता लग जाए कि ये इस पंज हो चोगा है ठीक है इस ने निकाल करें है रज़ा रहा है ठीक है अच्छा ये चोकलेट अपटार है ये इसका कलर रही है और खुष्भू भी माशाला ये चेन्दे डाले ये 6 एंदे डाले दोनों की सेन है ठंडा हो जाता है मैं आपको काड़ दिखाता हूं जाहाँ, मैं आप आपको काटी के तभा दिखा देता हूं। एसपंज हमारा रेडी हो गिया था है। अर यह यह कै बैक च्छाँ ओगाता हूं। छीक है। यह देखे हैं। यह स्पंज हमारा जैको विल्कुल माश़ला रेडी हो गिया। तो विर ऑ्ट निए कोको पॉर्ला बिल्ग एक्टियों से इसे अदर मिक्स होगी है सम्च बरादार हो गई है ठीक ठीक अचा शेफ नहीम साब अगर हमने दो सपंच जिसे हमने भी बेग किया एक यह बेग किया और एक यह बेग किया दो दिन के बाद इसक्माल करें, तीन दिन के बाद जब तक फ्रीजर में रहेगा, यह खराब नहीं हो और दो तीन चार दिन तक फ्रीजर में बिल्कुछ सही रहेगा ठीक तो आप निकालें इसको माइक्राइब करें, माइक्राइब में रखें इसको 2-3 मिनट का टाइम दें उसके बाद आप ताज़ा हो जाएगा तीन से 4 मिन बाद इसको दोबार आप स्कार्ड भी करें ताज़ाएगा